नमस्कार किसान साथियों, मैं देवेंद्र सिंह पंवार और आपका स्वागत है ओनली Farming यूट्यूब चैनल पर। साथियों, जो हम खेती करते हैं, खेती के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो होती है मिट्टी। बिना मिट्टी के खेती करना एक तरीके से असंभव है। हालांकि अभी हाइड्रोपोनिक के अंदर भी जा रहे हैं, लेकिन एक बड़े लेवल पर जो खेती होती है वो मिट्टी पर ही की जाती है। और इसके लिए सबसे जो हमें इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि उस मिट्टी का हमें स्वास्थ्य परीक्षण करना बहुत ज़रूरी है और उसकी उत्पादकता और उसकी उर्वरकता है उसको बनाए रखना या फिर उसको और हम किस तरीके से बढ़ाए बढ़ा सकें, उसके ऊपर हम आज बात करेंगे। तो साथियों, इसमें सबसे पहले जो बात आती है वो आती है कि जब भी हम किस जिस खेत के अंदर भी हम खेती करते हैं उसकी अच्छे से हम खेती गहरी जुताई करना वो बहुत ज़रूरी होता है। और या जिसके लिए हम बहुत सी बार हम प्लो भी किया करते हैं, तो उसका खास इम्पोर्टेंट रोल इसलिए होता है कि ताकि उसके अंदर जो हमारे खेत की मिट्टी चेंज हो जाती है, दूसरा उसके अंदर जो हवा जो रहती है एरेशन वो प्रॉपर हो जाता है, तीसरा उसके अंदर जब मिट्टी को जब हम पलट देते हैं तो उससे उसके अंदर पानी को सोखने की क्षमता बढ़ जाती है। उससे आपको दोनों ही तरीके से आपको फ़ायदा होता है। अगर कभी बारिश थोड़ी ज़्यादा होती है तो वो आपका पौधे को फिर भी बचा करके भी रखने में भी सहायक है, और दूसरा अगर कम बारिश के अंदर भी उसके अंदर पानी की जो मात्रा है वो सोख करके रखने की भी क्षमता रहती है। तो दोनों ही तरीके में दोनों ही तरीके से वो आपके लिए फ़ायदेमंद होता है। साथियों, अब आते हैं हम दूसरी चीज़ पर, वो है कि हम अब किस तरीके से इसकी उत्पादकता या उर्वरकता को बढ़ा सकते हैं या बनाए रख सकते हैं। अभी हम आजकल <clears throat> हमारे देश के अंदर हम जो अब खेती है, जिनके पास में अच्छे पानी की व्यवस्था है वो तीनों फसलें तीनों फसलें भी लेते हैं खेत के अंदर। जिनके पास में कम भी है तब भी कम से कम दो फसलें अधिकतर किसान भाई लेते हैं। तो उससे जब हम खेत से हम हमेशा कुछ ना कुछ लेते ही रहते हैं तो हमें उसको देने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। उससे जब उसकी उर्वरकता कम होने लग जाती है तो उसको हमें बढ़ाने के लिए कुछ चीज़ें काम करना पड़ता है। उसके अंदर कुछ चीज़ें आती है, उसमें हम एक desi khad का इस्तेमाल करते हैं। उसका अच्छा पका हुआ desi khad हम अगर खेत के अंदर डालते हैं तो वो हमारे खेत के लिए उत्पादकता और उर्वरकता को बढ़ाता है। और उसके अलावा जो हम एक हरी खाद आती है, हरी खाद हम खेत के अंदर जो कुछ फसलें होती है जिनको हम हरी खाद के रूप में इस्तेमाल करते हैं। साथियों, हम जो हरी खाद के अंदर जो कुछ फसलों का हम इस्तेमाल करते हैं जैसे कि चौला, मूंग, ढेचा, ढेचा का मुख्य रूप से इसके अंदर इस्तेमाल किया जाता रहा है पुराने समय से, तो हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। इनको लगभग 20 से 25 दिन के आसपास की ये फसल हो जाए उसके बाद में इनकी जुताई कर देते हैं हम, और वो उसको पलट करके जब मिट्टी के अंदर दब जाते हैं तो वो बहुत ही जल्दी वो आपकी खाद के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं और हमारे फसल के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। और हमारी जो मिट्टी है उसके अंदर जिन तत्वों की कमी होती है उनकी पूर्ति करने में बहुत बड़ा रोल प्रदान करते हैं।
साथियों, इसके अलावा जो जिन चीज़ों को हम थोड़ा सा भी हम भूलते जा रहे हैं उसमें एक और ख़ास बात आती है, वो आती है फसल चक्र। फसल चक्र के अंदर अभी धीरे धीरे जिस तरीके से हमारे जो भारतीय जो हमारा रहन सहन है और हमारे जो परिवार के अंदर जो भी ज़मीन होती है उसके धीरे धीरे उसके हिस्से होते जाते हैं, तो धीरे धीरे उसी तरीके से अब जो छोटे किसान ज़्यादा बच जाते हैं तो उसमें उनको सारी जो फसलें होती है वो उसके अंदर बार बार वही वही एक ही एक फसल को लेते रहते हैं। ये हमारी मिट्टी के स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर नुकसान पहुंचा रहा है। तो इसके लिए हमारा आपको यही सुझाव होगा कि आप इसमें नियमित रूप से आप फसलों का एक एक पूरा पैटर्न बना करके उसका आप फसल चक्र ज़रूर अपनाएं। ये भी मिट्टी के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे आपकी मिट्टी के अंदर केवल एक ही चीज़ की धीरे धीरे बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है और मिट्टी की जो उर्वरकता बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और बंजर बनने लग जाती है। तो ये अपनाने से आपकी मिट्टी है उसके अंदर कुछ जो कार्बनिक पदार्थ दूसरी फसलों के भी आकर के उसमें मिलते हैं, तो उससे भी उसकी उत्पादकता के अंदर और उसका जो उर्वरकता होती है उसको बढ़ाए रखने के अंदर और बनाए रखने में दोनों में सहायक होती है। साथियों, इसके अंदर जो और भी कुछ चीज़ें हैं उसके अंदर जैसे कि वेस्ट डीकम्पोजर जो है, आपने उसका नाम भी सुना होगा, इसके ऊपर हमने डिटेल में एक video बना रखा है, उसके लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर के उसका पूरा video भी देख सकते हैं। तो वेस्ट डीकम्पोजर जो है वो बनाने में बहुत ही आसान होता है और इसका इस्तेमाल भी आप जिस तरीके से करना चाहें उस तरीके से आप कर सकते हैं। आप इसको जो खेत के अंदर आप गेहूं की फसल लेते हैं, गेहूं या जो धान की फसल लेते हैं, उसके बाद में आप उसके फसल लेने के बाद में जो उसकी पराली बचती है उसके ऊपर आप उसका इस्तेमाल करके जब आप खेत को की जुताई कर देते हैं तो उससे भी वो जो आपकी पराली होती है उसके अंदर कार्बन कंटेंट भी बहुत अच्छा होता है, वो आपके लिए बहुत अच्छा खाद के अंदर बहुत जल्दी कन्वर्ट होने हो जाता है। इसके अलावा जो हमारा वेस्ट डीकम्पोजर होता है, आप उसको इस्तेमाल करने के अंदर आप अगर फसल के अंदर पानी दे रहे हैं उसके साथ दे सकते हैं, आप उसका छिड़काव करना चाहते हैं छिड़काव कर सकते हैं। तो उसको आप किसी भी तरीके से आपको अगर आप जिस तरीके से भी आपके लिए आसान हो उस तरीके से अगर आप उसको खेत के अंदर पहुंचाते हैं तो उसका आपको फ़ायदा निश्चित रूप से मिलता है। इसके अलावा केचुआ खाद भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। केचुआ खाद अभी उसके ऊपर लिए ऊपर भी हमने एक video बनाया है, आप चाहें तो आप उसको भी देख सकते हैं। डिटेल के अंदर आपको उसकी पूरी जानकारी मिल जाएगी किस तरीके से हमें बनाना चाहिए। आप उसका भी अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वो भी बहुत ही अच्छा खाद है और ऑर्गेनिक है। फसल के अंदर आपको बहुत अच्छा कार्बन कंटेंट को बढ़ाने के अंदर मदद करता है, जो हमारी मिट्टी है उसकी उर्वरकता को बढ़ाने के अंदर मदद करता है और मिट्टी का जो स्वास्थ्य है उसको बनाए रखता है, जिससे कि हमारी जो फसल है वो अच्छी हो और मिट्टी का स्वास्थ्य अगर अच्छा रहेगा तो हम लंबे समय तक हम इस खेत से और हमारी इस मिट्टी से हम अधिक से अधिक हम उत्पादन ले सकते हैं। साथियों, इसके अलावा जो हम अब आगे जो इस्तेमाल करते हैं ये हो नेचुरल चीज़ों से जो हम बिना कुछ ज़्यादा अलग किए हुए हम आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा जिन हम पोषक तत्वों का हम इस्तेमाल करते हैं, हम चाहे वो केमिकल के अंदर इस्तेमाल करते हैं या जो ऑर्गेनिक होता है हम उनका इस्तेमाल करते हैं, उनका भी हम उचित मात्रा में ही इस्तेमाल करें और उनका जो समय होता है उस समय के अंदर अगर हम उनका इस्तेमाल करते हैं तभी वो हमारे लिए दोनों तरीके से आर्थिक रूप से भी हमारे लिए अच्छे फ़ायदेमंद होता है और वो हमारी जो फसल है उसके पैदावार में भी सहायता करता है और मिट्टी की उर्वरकता को बनाए रखने में भी। अगर आपने उसका ज़्यादा या कम इस्तेमाल करते हैं या उसके जो समय है उसके जो टाइमिंग जो होती है वो अगर आप सही नहीं इस्तेमाल करते उस टाइमिंग में, तो वो आपका पोषक तत्व ना तो आपकी पूरी फसल को उतना फ़ायदा कर पाता है जितना करना चाहिए और ना ही आपका जो उसके लिए पैसा लगा है उस पैसे का आपका सदुपयोग हो पाता है। तो साथियों, ये कुछ चीज़ें हैं जिनको हम आसानी से करके हमारी जो मिट्टी है उसका स्वास्थ्य को हम अच्छा ख्याल रख सकते हैं, उसकी उत्पादकता को हम बढ़ा सकते हैं। और साथियों, ये सारी चीज़ें करने के साथ ही हमारा आपको एक और सुझाव है कि आप हमेशा जब भी आप जिस खेत के अंदर भी आप कोई भी खेती करते हैं, नियमित रूप से आप आपकी खेत की मिट्टी का परीक्षण ज़रूर करवाएं, मृदा टेस्ट ज़रूर करवाएं, जिससे कि आपके खेत के अंदर कौन से पोषक तत्वों की कमी है उसकी आपके पास में सही जानकारी रहेगी। तो उससे आप सही तरीके से आपके पोषक तत्वों और उसके अंदर जो आप खाद या जो भी आप और अन्य पदार्थ जिसमें तीनों तरीके के जो हमारे मेजर और माइक्रो एलिमेंट्स जो होते हैं उनका हम सही तरीके से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। साथियों, हमने जो भी आपको टेक्निक्स बताई है, इन टेक्निक्स में से आप कौन सी टेक्निक आप अभी वर्तमान रूप में आप अपना रहे हैं और अगर आप नहीं अपना रहे हैं तो अब आप कौन सी आप अपनाने जा रहे हैं, तो उसके लिए आप हमें कमेंट्स के अंदर ज़रूर लिखें और हमें जिसका कमेंट्स अच्छा लगेगा हम उनसे पर्सनली बात भी करेंगे कि अगर आप उसको किस तरीके से आप अच्छे से कर सकते हैं, उसके ऊपर हम आपको गाइडेंस करने, गाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। धन्यवाद किसान साथियों, जय हिंद, जय भारत।